आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उस सैंपल पेपर के बारे में जो कि क्लैट कंसोर्शियम ने लॉन्च करा है पाँच अगस्त को, और हम लोग ये देखेंगे कि क्या आपको अपनी प्रिपरेशन के अंदर जो अब तक आप करते आए हो उसमें कोई चेंज लाने की जरूरत है कि जैसे आप प्रिपरेशन कर रहे थे आपको वैसे ही करना है, उसमें कोई चेंज आपको नहीं लाना है। ये सारी बातें हम लोग करेंगे इन ग्रेट डिटेल, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और साथ ही में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर से कर लीजिए। इसके अलावा अगर मान लो इस बार CLAT PG एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारा चैंपियंस कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे केवल फोर एट नाइन नाइन में हम लोग आपको सारे सब्जेक्ट्स मेजर चाहे माइनर वो पूरे वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में कंप्लीट करा के दे रहे हैं अलॉन्ग विद study material. साथ में आपके लिए हम लोग वन ट्वेंटी मॉक पेपर्स भी दे रहे हैं, जिसमें कि सेवेंटी फुल मॉक पेपर्स और आपके fifty subject wise mock papers भी होंगे। और साथ ही में आपके जो रिसेंट और लैंडमार्क केसेस है वो भी आपको पूरे कवर करके हम लोग देंगे वीडियो लेक्चर और सब्जेक्ट मटेरियल फॉर्मेट में। तो अगर आपको एनरोल करना है तो आप फोर एट नाइन नाइन बिल्कुल एनरोल कर सकते हो। और उसके साथ में हम लोगों ने एक नया टेस्ट सीरीज भी लॉन्च करा है, जहां पे आप केवल थ्री थाउजेंड रुपीज में आप समझ लीजिए कि इंडिपेंडेंस डे में अगर आप यहाँ पे वो करते हो तो आपको पूरा का पूरा जो सेवेंटी मॉक पेपर्स और वन ट्वेंटी आपके टोटल है वो आपको मॉक पेपर्स मिल जाएंगे अलॉन्ग विद केस लॉज पूरे के पूरे, केवल तीन हजार रुपये में आपको एनरोल करना आप डेफिनेटली कर सकते हो। अब बिना देर की वीडियो को शुरू करते हुए बात कर लेते हैं कि जो क्वेश्चन पेपर यहाँ पे आया था उसके अंदर मटीरियल क्या था, पूछा क्या गया था। यहाँ पे जो पैराग्राफ था वो था Selvi versus state of Karnataka का जो पैराग्राफ यहाँ पे पूछा गया है। उसके अंदर जो आपके क्वेश्चंस आए थे वो जनरली आपके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर आर्टिकल ट्वेंटी क्लॉज थ्री और आर्टिकल ट्वेंटी वन से डील कर रहे थे। और इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आपके जो सेक्शंस है आपके twenty four, twenty five, twenty six उनसे जुड़े हुए यहाँ पे क्वेश्चंस थे और सीआरपीसी से भी यहाँ पे क्वेश्चंस थोड़े बहुत यहाँ पे पूछे गए थे। तो जो पूरा आपका क्वेश्चन पेपर था बेसिकली केवल एक पैराग्राफ आया था, उसमें इसमें आपका एक पैराग्राफ था जिसमें आपके टोटल दस क्वेश्चंस थे, तो केवल एक पैराग्राफ ही इन्होंने बताया। अब ये जो आपका सेल्वी वाला केस है ये आपका दो हज़ार दस का केस है, तो आपके दिमाग में सीधे सीधे ये चीज आएगी कि सर कि दो हज़ार दस का मतलब ये क्वेश्चन अगर पूछ रहे हैं, केस अगर इतना पुराना ये लोग दे रहे हैं तो सर हमारे लिए कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा एम्बिट बड़ा नहीं हो जाएगा कि हमें लैंडमार्क केसेस फिर इतने ज्यादा पढ़ने पड़ेंगे, मतलब हम लोग इतना पुराना जाए, मतलब ये लोग तो फिर जा सकते हैं नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेके अभी तक का कोई भी लैंडमार्क केस पूछ सकते हैं सर ये लोग तो फिर, because इसके अंदर Selvi versus state of Karnataka के अंदर जो आपका राइट टू सेल्फ इंक्रिमिनेशन की बात की गई थी कोर्ट के द्वारा कि नार्को एनालिसिस या जो पॉलीग्राफ टेस्ट होता है, जो ब्रेन मैपिंग होता है, वो अगर फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर रहा है उसके रिगार्डिंग जो पूरा इंटरसेक्शन है आर्टिकल ट्वेंटी क्लॉज थ्री का, आर्टिकल ट्वेंटी वन का, twenty four, twenty five, twenty six evidence act का, उन सबका इंटररिलेशन जो है उसके ऊपर क्वेश्चंस थे। आपका जो कत्थी कल्ली अउरगा का केस था उसके ऊपर जो क्वेश्चंस थे वो थे बेसिकली जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स होते हैं उस केस के, उससे आपको पूछा गया था। और कोई भी ऐसा जो क्वेश्चन था वो आपका इतना कठिन नहीं था, जो क्वेश्चंस थे वो काफी इजी टू सॉल्व थे मैं कहूंगा, मतलब कंपैरेटिवली ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही आसान था, लेकिन अगर आपको एक अच्छी नॉलेज है एविडेंस एक्ट की, एक अच्छी नॉलेज है आपको सीआरपीसी की और कॉन्स्टिट्यूशन की, आप आराम से उस पैराग्राफ को करके कम से कम दस में से मेरी मानिए सात या आठ क्वेश्चन आप आराम से निकाल लोगे, केवल बेसिक नॉलेज के साथ। आपको ज्यादा सेल्वी वाला केस मान लो आपने अगर मान लो नहीं भी पढ़ा है ना, तब भी आप कर लोगे। That is the way the question paper was framed. तो कहीं ना कहीं अगर आप इस बात को लेकर टेंशन में आ रहे हो कि हमें बहुत सारे केसेस पढ़ने हो जाएंगे 1947 से अब तक के पढ़ने, तो उसका यहाँ पे सच्चाई नहीं है। बिकॉज आपको मैं एक बात और बताता हूँ कि यहाँ पे कंसोर्शियम आपके साथ एक तरीके से कह सकते हैं कि खेल कैसे करता है, इसके लिए हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा और मैं आपके सामने थोड़े से सबूत यहाँ पे पेश करूंगा कि किस तरीके से ये सब चीजें वर्क करती हैं। आप समझ लीजिए कि नवंबर 2023 के अंदर यहाँ पर, सॉरी नवंबर 2022 के अंदर यहाँ पे एक क्वेश्चन पेपर आया था, बल्कि दो क्वेश्चन पेपर आए थे सैंपल पेपर्स के नाम पे। जो एग्जाम था वो था CLAT PG 2023 का, और वो होना था आपका दिसंबर में कंडक्ट। नवंबर में ये आपके सैंपल पेपर्स लॉन्च करे गए। वो उसमें से पहला सैंपल पेपर आपके सामने है जिसमें कि जो पैराग्राफ थे वो आपके Prithviraj Chauhan, Romila Thapar, Joseph Shine, Tehseen Poonawalla, Bennett Coleman, Shayara Bano, Indore development authority, Anuradha Bhasin, ये आपके जो जजमेंट्स है बारिंग दिस पर्टिकुलर केस, ये सारे के सारे आपके रिसेंट केसेस हैं जो कि आपके 2017, 2018, 2016 इस तरीके के आपके केसेस हैं सारे के सारे, ठीक है। उसके बाद जो आपका दूसरा सैंपल पेपर था उसके अंदर देखिए कितने पुराने केस है। एडीएम जब से शिवकांत शुक्ला, नालसा का केस आया, मोहिनी जैन का केस आया, डीसी वाधवा आया आपका यहाँ पे, Vishakha versus state Rajasthan, accused X versus state of Maharashtra, Shreya Singhal versus union of India. ये सारे केसेस आपके बहुत पुराने पुराने भी हैं, थोड़े नए केसेस भी हैं, तो ये पूरा एक मिक्सचर है। लेकिन जब आप बात करते हो असली पेपर जब 2023 का आया था ना, तो उसके अंदर आप अगर ईयर देखोगे केसेस का तो केवल आपको दो केसेस ऐसे मिलेंगे, 2013 का एक केस और 2014 का एक केस। उसके अलावा जितने आपके केसेस हैं वो सबके सब 2017 या उसके बाद के हैं, आफ्टरवर्ड्स ऑफ 2017 है। तो व्हाट हैपेंस इज कि यहाँ पे सैंपल पेपर के अंदर तो क्लैट आपको दिखा देगा कि भैया देखो इतना पेपर के अंदर ये आपके रिसेंट केसेस भी आ रहे हैं एक सैंपल पेपर में, फिर ये भी कह देंगे कि एक आपका ये जो पूरा सैंपल पेपर इसके अंदर केवल और केवल जो पुराने वाले केसेस हमने वो उठा के दे दिया और पूरा का पूरा जो फोकस है वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के ऊपर है। तो आप एकदम उसमें आ जाओगे कंफ्यूजन में कि भाई हो क्या रहा है। लेकिन जब रियलिटी में पेपर आता है तो पेपर एकदम बैलेंस्ड आता है और जो क्वेश्चंस का लेवल भी होता है वो उतना आसान नहीं होता जितना इस सैंपल पेपर में है। सैंपल पेपर कहीं ना कहीं क्वेश्चन थोड़ा सा ऑन द ईजियर एंड है, डिफिकल्ट उतना नहीं है मेरे हिसाब से। आप कह सकते हो डिफिकल्ट है, आपका पर्सपेक्टिव अलग हो सकता है, बट मेरा ये मानना है कि उतना डिफिकल्ट नहीं है। तो आपकी जो पढ़ाई अभी तक चल रही है कि आप अभी जो रिसेंट केसेस और लैंडमार्क केसेस है वो आपने पढ़ रहे हो 2020 से लेकर 2023 तक के, जैसे कि मैं सजेस्ट करता हूँ कि रिसेंट केसेस 2017 से लेकर 2023 तक के लैंडमार्क केसेस, ये आप पढ़िए, आपका काम हो जाएगा। मैं कहूंगा कि आपको इस लाइन से हिलने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। और आप अगर सैंपल पेपर्स भी चेक करोगे, चाहे आप फिर उसके बाद ये चेक करोगे, आपको सीधे सीधे ये दिखाई पड़ता है कि कंसोर्शियम कहीं ना कहीं गुगली फेंकने की कोशिश हर बार करता है। और अगर आप उस चीज को मान के ये करना शुरू करो कि आप 1947 से लेके अब तक के सारे सब्जेक्ट्स के अंदर केसेस पढ़ना ही शुरू कर दोगे, तो फिर आप अपना बहुत टाइम वेस्ट करोगे। आपको करना ये है कि आपको केवल फाउंडेशनल सब्जेक्ट्स के ऊपर फोकस करना है, फाउंडेशन आपकी जो है उसको इंपॉर्टेंट बिल्ड करना है। उसके अंदर आप कोशिश ये करिए कि सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ अच्छे से आपका होना चाहिए, फिर सीआरपीसी, आईपीसी, एविडेंस अच्छे से होना चाहिए, फिर आपके family law, contracts, international law, jurisprudence, company law, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके अगर अच्छे से हो गए हैं उसके बाद आपके सामने चाहे वो 2013 का केस फेंके, चाहे 2020 का फेंके, चाहे वो 1947 का फेंके, तो फर्क नहीं पड़ता है। और साथ में एक और बात आपको यहाँ पे नोट करने वाली है, वो ये है कि कंसोर्शियम ने जो अपनी पीजी की गाइडलाइंस दी है ना, सिलेबस दिया है, उसमें साफ साफ अगर आप लास्ट लाइन पढ़ोगे तो उसमें लिखा हुआ है कि आपको रिफ्रेश करनी है अपने knowledge for important constitutional legislative provisions जो कि यहाँ पर डिस्कस हुए हैं इन रिसेंट जजमेंट्स। तो उससे ये जो आपका रिसेंट जजमेंट्स वाला पूरा का पूरा आपका फोकस है ना, वो आपका खत्म किसी भी एंगल से नहीं होता, बिकॉज उन्होंने खुद के अपने लिटरेचर के अंदर ये बात लिखी है। और वही सेम चीज एविडेंट है उनके पुराने जो पेपर्स है उससे भी, बिकॉज यहाँ पे आप ये भी देखोगे कि 2022 के जो केसेस यहाँ पे पूछे गए हैं ये आपके नवंबर तक के केसेस थे। इन सब यहाँ पे बेसिकली ये वाला जो केस है स्पेसिफिकली ये आपका नवंबर का केस था 2022 का, जिस जिस महीने सैंपल पेपर आया उसी महीने का केस था और उसके एक महीने बाद आपका जस्ट वो आ गया था। तो फिर आप ये समझ सकते हो कि रिसेंट केसेस भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लैंडमार्क केसेस भी पढ़ना इंपॉर्टेंट है, और जो ऐसे केसेस हैं जो कि वो लोग पूछ लेंगे जिनका कि आप कुछ कर नहीं सकते, जैसे मान लो सेल्वी वाला केस 2010 का है, एक लैंडमार्क केस है, ऑब्वियसली बात है एविडेंस लॉ के अंदर आता है। आपने अगर अच्छे से पढ़ाई करी आपको पता होगा कि इस केस में हुआ क्या है, it is a watershed moment, एक सीरीज ऑफ केसेस इसके ऊपर आई हुई है, डेफिनेट सी बात है कि आपको पता होगा। तो यहाँ पे पॉइंट इतना है कि आप अपनी फाउंडेशनल पढ़ाई को अच्छे से करो, दैट इज द की यहाँ पे क्लैट एग्जाम को क्रैक करने का, और उसके साथ में आपको यहाँ पे रिसेंट केसेस और लैंडमार्क केसेस पढ़ने पड़ेंगे। बिकॉज अगर आप एक पीएसयू को टारगेट कर रहे हो कि आपको टॉप 20 में रैंक चाहिए, तो वो स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने मेंस तक का एग्जाम लिखा है, जिन्होंने पिछले के पहले भी क्लैट के एग्जाम को क्लियर करा है, उनके लिए कोई डिफिकल्ट बात नहीं इतनी पढ़ाई करने के लिए। लेकिन आप अगर कॉर्नर्स कट करोगे तो आप उनके बराबर उनके लेवल का कॉम्पिटिशन कभी यहाँ पे झेल नहीं पाओगे। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको फाउंडेशनल स्टडीज को भी अच्छे से करना है, साथ में लैंडमार्क और रिसेंट केसेस को भी पढ़ना है। एंड मैंने आपके सामने जितना अच्छे से हो सकता है सबूत पेश करने की कोशिश करी है कि क्यों यहाँ पे जो सैंपल पेपर है अगर उसमें 2010 का भी जजमेंट आ रहा है तो जो क्वेश्चंस है सारे के सारे वो सारे के सारे फाउंडेशनल है और केवल एक ही पैराग्राफ दिया गया, बाकी पैराग्राफ शायद हो सकता है बाद में कंसोर्शियम धीरे धीरे करके लॉन्च करे, हो सकता है, बड़ी बात नहीं है। और आपका मैंने जो पूरे सैंपल पेपर है वो भी मैंने आपको कहीं ना कहीं कंपेयर करके दिखाया। और साथ ही में आप अगर इनका लिटरेचर भी खुद देखोगे तो इसमें साफ साफ लिखा कि रिसेंट जजमेंट्स पढ़ो और ये भी इंश्योर करो कि उसके जो हिस्टोरिकल केस लॉज और जो अमेंडमेंट्स हैं वो आपको पता होने चाहिए, बिकॉज विदाउट दैट आप यहाँ पर पेपर को सॉल्व नहीं कर पाओगे। बिकॉज जब भी कोई वो लोग केस पूछते हैं, मान लो अभी सेल्वी का केस पूछा तो उसके अंदर कत्थी कल्ली अवगढ़ पूछा गया, आपको उसका फंडामेंटल प्रिंसिपल पता होना चाहिए, साथ में उससे जुड़े हुए जो आपके प्रोविजंस है वो पता होना चाहिए, जो उन प्रोविजंस का इंटरसेक्शन है वो पता होना चाहिए। बिना उसके इस पेपर को कर पाना बहुत कठिन होगा। आप समझ रहे हो बेसिकली कि पढ़ाई को आपको कैसे करना है। अगर मैं इस पूरी पढ़ाई के पूरे प्रोसेस को एक बार मैं आपके लिए अगर मैं एक वो कर दूं, पूरा कंक्लूजन मैं आपके लिए ड्रॉ कर दूं, तो ये है सबसे पहली बात, you have to work upon your foundation, that is very important. ये बेसिकली मेन यहाँ पे की वो है, फाउंडेशन पे काम करो। कॉन्स्टिट्यूशन।
आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस, उसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट्स, फैमिली लॉ, उसके बाद जूरिस्प्रूडेंस, इंटरनेशनल लॉ और आपका इसके बाद जो बनेगा कंपनी लॉ। ये जितने सब्जेक्ट्स हैं these are the subjects जिसमें से डेफिनेटली पेपर का पूरा पोर्शन यहाँ से आएगा। नाइन, मतलब आप ये कह सकते हो नाइन्टी परसेंट पेपर इन्हीं सब्जेक्ट्स में से आने वाला है, इसके बाहर से नहीं जाएगा। अगर आप पीएससी की तैयारी कर रहे हो तो फिर आपको इसके स्कोप के बाहर भी जाकर पढ़ाई करनी पड़ेगी, बिकॉज आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। सीधी सी बात है, पूरा पूरा पैराग्राफ अगर वो लोग आईपीआर से पूछेंगे, आईटी एक्ट से पूछेंगे, टैक्स में से पूछेंगे, तो आपको अगर पता नहीं होगा तो आप आंसर कर भी नहीं पाओगे, सीधी सी बात है यार, ठीक है। उसका कोई आप कुछ कर नहीं सकते। तो आपको उसके बाद फिर इन्वायरमेंट, लेबर और बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं वो भी पढ़ने की जरूरत है। उसके अलावा जो आप बेसिकली उसके लिए पूरा मैंने एक वीडियो बनाई है पूरा, जिसमें कि मैंने कंप्लीट सिलेबस एकदम बिल्कुल बढ़िया वाला, जिसमें कि मैंने एक एक सब्जेक्ट के अंदर एक एक टॉपिक डिस्कस करा, वो वीडियो जाके देख सकते हो, उसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उसके साथ में जो दूसरा यहाँ पे टी, यहाँ पे, यहाँ पे जो की टेक अवे है वो ये है कि आपको अपने जो रिसेंट और लैंडमार्क केसेस है उनको आपको पढ़ना है। That is very very important. यहाँ पे जो रिसेंट केसेस है वो आपके 2020 से लेके 2023 तक के, उसके बाद जो आपके लैंडमार्क केसेस है वो आपके 2017 से लेकर के 2023 तक के। ये आपको दोनों करके जाने, बिना करे आप गए तो आप भूल जाओ, फिर अच्छे से, फिर उतने अच्छे से पेपर आपका नहीं निकलेगा, सिंपल एज दैट। और उसके बाद जो तीसरी चीज़ है कि मॉक्स की प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज यहाँ पे जो फॉर्मेट है वो आपका बारह दस का फॉर्मेट क्लैट कंसोर्शियम फॉलो कर रहा है। बारह दस के फॉर्मेट का मतलब ये हो जाता है कि जो पैराग्राफ होंगे those will be very very long. आपको यहाँ पे तीन सौ से लेके पाँच सौ वर्ड्स के पैराग्राफ मिलेंगे और उसमें अगर मान लो दस क्वेश्चन है तो दस में से तीन से लेके चार क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसके आंसर पैराग्राफ के अंदर ही आपको मिलेगा। तो अगर आपकी पैराग्राफ पढ़ने की स्पीड अच्छी नहीं है या फिर पैराग्राफ के अंदर मान लो आंसर दिया है तो इंटरप्रिटेशन के बेसिस पे अगर आपको वो आंसर मिल रहा है कि आपको एलिमिनेशन मेथड लगा के यहाँ पे ऑड वन आउट निकालना है, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मॉक्स की प्रैक्टिस जितना हो सके उतना करो और उस फॉर्मेट के मॉक्स की प्रैक्टिस करो जैसा कि पेपर आ रहा है। तो उसी के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप Sambhav Law के मॉक पेपर्स यहाँ पे लेते हैं आपको वो चीज़ बहुत ज़्यादा फायदा करेगी, बिकॉज हम लोग एग्जैक्ट जो फॉर्मेट पैटर्न यहाँ पे आ रहा है हम लोग उसके हिसाब से ही पेपर को यहाँ पे जितना हमारी से कोशिश सकती है हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस और बाकी चीज़ें बना रहे हैं। तो अगर आपको एनरोल करना है डेफिनेटली सोच सकते हो, तीन हज़ार रुपये में आपका पूरा रिसेंट लैंडमार्क केसेस का भी पूरा हम लोग काम आपको करके देंगे और साथ में मॉक पेपर्स जो आपको वन ट्वेंटी टोटल मिल रहे हैं, सेवेंटी फुल और फिफ्टी आपके वैसे वाले आपको पूरा मिलेगा। Apart from that I wish you the very very best of luck for your future success. Bye.